Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सभी वेजिटेबल्स के नाम जो स्पेशली जो है वेस्ट बंगाल में यूज़ किए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमने ये वीडियो इसलिए स्पेशली बनाया है क्योंकि आपको पता है कि आपका ट्रेड टेस्ट जो है वेस्ट बंगाल के आसनसोल और हावड़ा सेंटर पे चल रहा है। तो आपको पता है कि जब जहाँ पे हमारा ट्रेड टेस्ट होता है तो वहाँ की जो लोकेलिटी होती है, यानी कि उस स्टेट की जो फेमस सब्जियाँ होती हैं उसके बारे में हमसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो आज हम इस वीडियो में वही चर्चा करेंगे कि वेस्ट बंगाल में जो है पाई जाने वाली इंपॉर्टेंट जो मतलब सबसे फेमस सब्जियाँ हैं जिनके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसी के बारे में हम आपको चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, जितने भी ट्रेड टेस्ट वाले हैं, ग्रुप सी वाले। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको आरपीएफ ट्रेड टेस्ट से संबंधित सभी एक्सपीरियंस वीडियो यहाँ पे अपलोड किए जाते हैं। साथ ही दोस्तों जितना भी स्टडी मटेरियल है आरपीएफ से संबंधित वहाँ भी आपको यहाँ पे अपलोड कर दिया जाता है। साथ ही दोस्तों जितने भी सरकारी नौकरी के फॉर्म आते हैं उसके फॉर्म के नोटिफिकेशन से लेके आपको उसके फाइनल रिजल्ट तक पूरी अपडेट जो है आपको स्मार्ट नौकरी चैनल पर मिल जाती है। तो अब स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो आपको मैं बता दूँ कि सबसे ज़्यादा जो यूज़ की जाती है सब्जियां वेस्ट बंगाल में, वो इनकी ये लिस्ट है दोस्तों। देख सकते हैं आप, इसमें नंबर वन पे है पोटैटो, दूसरा है पंपकिन यानी कि कद्दू, तीसरा है लड्डी फिंगर यानी कि भिंडी, चौथा है bringal यानी बैंगन यानी कलीफ्लावर यानी फूल गोभी, कैबेज यानी बंद गोभी, carrot और गाजर। तो ये सारी चीज़ें जो है स्पेशली आपको जो है वेस्ट बंगाल में यूज़ की जाती है। तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप यानी एक एक करके बताएंगे सबके बारे में। तो आपको मैं बताता हूँ सबसे पहले आलू के बारे में। तो आपको पता है आलू जो है सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, चाहे कोई भी स्टेट हो, आलू से सब सभी सब्जियों के साथ जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो आलू के बारे में शायद ज़्यादा जानने की आपको आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि आप ऑलरेडी जानते होंगे इसके बारे में। अब आ जाते हैं हमारा कद्दू। तो कद्दू आपको पता है दोस्तों, कोहड़ा जिसे हम कहते हैं पंपकिन, यानी कि बड़ा सा गोल सा होता है, आपने देखा होगा येलो कलर का, जिसकी सब्जी बनाई जाती है। तो ये कद्दू के बारे में जो है आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कद्दू की सब्जी कैसे बनाई जाती है, इसको भी आप जो है सीख कर आइएगा दोस्तों, क्योंकि आपको जो है वीडियो के अंदर जो है आपको वहाँ पे ट्रेड टेस्ट में आपको बनाया जाएगा। जी हाँ, आप जब ट्रेड टेस्ट के लिए जाएंगे तो आपको जो नए नए बैचेस होने वाले हैं, जो दोस्तों आप एक्सपीरियंस वीडियोस देखते हैं कि वहाँ पे जो लेटेस्ट में चल रहा है तो सेम आपके साथ तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, वो कुछ ना कुछ जो है चेंजेस लाया जाता है। और जो वहाँ पर है यानी कि अभी आपसे अगर बैगन की सब्जी बनवाया जा रहा है, जी हाँ दोस्तों, अभी हमने अपने लास्ट वीडियो देखा होगा एक्सपीरियंस वीडियो में, तो आपको पता होगा कि वहाँ पर देखो बताया गया है स्टूडेंट ने कि वहाँ पर आज जो है बैगन की सब्जी और आलू की सब्जी बनाने को दी जा रही है। बट अब बैगन की सब्जी तो उन्होंने ले लिया, देखिए ये वाला सब्जी तो आपको ले लिया, लेकिन बाकी की क्या सब्जियाँ आपसे नहीं बनवाएंगे? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, आपसे सभी सब्जियाँ बनवाई जाएगी। बस जो है स्टार्टिंग से स्टार्ट हो रहा है अभी, मतलब ये स्टार्टिंग है, इसलिए स्टार्टिंग में उन्होंने बैगन लिया, उसके बाद आपसे वो फूल गोभी ले सकते हैं, बंद गोभी ले सकते हैं, फिर वो आपको भिंडी बनवाने को कहेंगे, फिर आपको कद्दू बनाने के लिए कहेंगे। तो ये सारी सब्जियों की जो रेसिपी है आपको बनानी आनी चाहिए दोस्तों, ये आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली। जिन जिन स्टूडेंट्स का जो है ट्रेड टेस्ट अभी लेट है, यानी कि एक वीक के बाद है या दस दिन के बाद है, उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ ही दोस्तों अगर आपका कल भी है तो भी आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं कि उन्होंने कब से चेंज करना है, कोई नोटिफिकेशन है या कोई मेल मैसेज आपको नहीं आता। आप जब भी ट्रेड टेस्ट सेंटर पर जाते हैं तो वहाँ पे आप सरप्राइज हो जाते हैं, because of कि आपको लगता है कि आपने एक्सपीरियंस वीडियो में देखा था कि वहाँ पे बैगन की सब्जी है तो हम मुझे बैगन की सब्जी बनाना है। जी नहीं, आपको सभी कुछ बनाना है और जो जो फेमस है, यानी कि हम जैसे कोई एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो जो भी हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलते हैं सिर्फ वो हम पढ़ते हैं, या फिर सिर्फ हमें जो सर कहते हैं कि बस यही क्वेश्चन आना है वही पढ़ेंगे। चलो सर ने बता दिया दो क्वेश्चन तो आपको दो में से एक तो आ गया, लेकिन क्या बाकी के बाई चांस दूसरा क्वेश्चन आ गया तो दोस्तों आपका क्या होगा। तो ऐसा आपके साथ ना हो, इसीलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों आप सभी सब्जियों के नाम जो भी वेस्ट बंगाल की फेमस है, जो आपसे बनवाने के लिए कही जाएंगी, वो सब चीज़ आपको पहले से ही जो है रेडी करना है। आपको पता है कि चार सौ स्टूडेंट्स में से सिर्फ दो से तीन लोग जो है पास होते हैं, कभी-कभी ज़्यादा संख्या बढ़ती है तो दस, दस से ऊपर कभी पास नहीं हो रहे दोस्तों। आप सभी को पता है बीस में से मुश्किल से एक जन पास होते हैं, तो कभी-कभी दो दो तीन तीन बैच जो है खाली चली जाती है। तो इसलिए आपको है अभी से तैयारी करना है पूरी अच्छी तरह से दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं लेडी फिंगर यानी भिंडी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कपूरथला में आपने देखा होगा कि कपूरथला में स्पेशली जो है भिंडी की सब्जी बनवाई गई थी, कपूरथला और दिल्ली में। तो ये सब्जी आपसे आपस में बनाने को आपको आ जाएगी दोस्तों, तो इसकी तैयारी में भी आप लग जाइएगा। भिंडी के बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं, इसकी सूखी सब्जी बनती है, आप इसे भुजिया की तरह के इस्तेमाल किया जाता है। तो छोटे छोटे जो है आपको सर्कल में काटना होता है, आपको पता है इसका शेप कैसा होता है, इस प्रकार नुकीला होता है, इसको इस प्रकार जो है कटिंग किया जाता है। तो इसी शेप में आपको काटना होता है। तो उसके बाद जो है इसको तवे पे तल के इसकी सब्जी बनाई जाती है, कढ़ाई में भी बना सकते हैं, आपको जैसा सूटेबल लगे। तो इसकी जो सूखी सब्जी बनती है तो इसकी भी तैयारी आप कर लीजिएगा। bringal के बारे में आपको ऑलरेडी बता दिया गया है क्योंकि इसकी सब्जी जो है ऑलरेडी एक्सपीरियंस वीडियो में बनवाई जा रही है। उसके बाद आएगा आपका नंबर दोस्तों फूल गोभी। फूल गोभी आपको पता है दोस्तों, एक होता है फूल गोभी जो पूरा खिला हुआ होता है, जी हाँ दोस्तों, और एक होता है बंद गोभी। तो ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फूल गोभी की जो है गीली सब्जी बनती है, यानी कि रसेदार सब्जी बनती है जिसमें जूस हम कहते हैं। तो मैं आपको पूरा बता देता हूँ कि जूस में आलू का इस्तेमाल किया जाता है, टमाटर डाला जाता है। तो ये पूरा फूल गोभी की सब्जी बनाई जाती है। इसमें स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करना होगा। पूरी रेसिपी मैं आपको नहीं बता सकता अभी फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर, हम उसको लिए स्पेशली अलग से वीडियो बनाएंगे। तो फूल गोभी की सब्जी आपको जो है उसकी प्रैक्टिस करनी होगी अभी से अपने घर पे, क्योंकि आपको किसी भी दिन कौन से समय आपको जो है चेंज हो जाएगा आपको नहीं पता, इसलिए आप पहले से पूरा प्रिपेयर के जा जाइए दोस्तों। अब बात करते हैं बंद गोभी, तो आपको पता है पात गोभी जिसे हम कहते हैं, पूरा कांदे की तरह छिलते जाते हैं, इसकी जो है सूखी सब्जी बनाई जाती है। आपने अगर चाइनीज़ भेल खाया होगा तो आपको पता होगा इसमें काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। और लास्ट में आता है गाजर, तो गाजर से क्या आपको क्या बनाया जाता है, स्वीट में आ जाता है गाजर। जी हाँ, स्वीट में आपको पता है गाजर का हलवा बनाया जाता है, इससे सलाद भी बनाया जाता है। तो काफ़ी चीज़ें हैं गाजर से बनाई जाती हैं। तो जितने भी गाजर से, बंद गोभी से, फूल गोभी से, बैगन से, भिंडी से, कद्दू से, आलू से बनती है, उन सभी सब्जियों को आपको जो है प्रैक्टिस करनी है। और ये सभी सब्जियाँ स्पेशली दोस्तों वेस्ट बंगाल की हैं। जी हाँ दोस्तों, इसलिए मैंने इसको स्पेशली बनाया है आपके लिए। तो वेस्ट बंगाल के लिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनका ग्रुप सी में नाम है और वो अपना देने जाने वाले हैं, तो उन सभी स्टूडेंट से जो है मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सभी लोग जो है इतनी सब्जियों के नाम जो है अपने पेपर पेन उठा लीजिए और लिख लीजिए और इन सभी की जो है प्रैक्टिस कीजिए, यूट्यूब पे वीडियो देखिए। और घर पे दोस्तों मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि आप सभी लोग जब खाना आप रोज़ ही खा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप दिन में दो बार तीन बार तो खाते हैं खाना, तो आप दो बार अगर खा रहे हैं तो कम से कम एक बार सुबह एक सब्जी बनाइए, दूसरी शाम को बनाइए। इस प्रकार आपका दो से तीन दिन के अंदर जो है टोटल पूरी सब्जी खत्म हो जाएगी। आपको पता है ज़्यादा सब्जी है नहीं, इसमें से स्पेशली बंद गोभी, फूल गोभी, भिंडी, कद्दू, यानी चार ये है, यानी कि दो दिन में तो यही आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद बचता है बैगन, आलू तो आपको पता है सब सब्जी में यूज़ होता है। फिर गाजर, तो आपको गाजर का हलवा भी बना के देख लेना है। तो ये सभी चीज़ों का प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों तो आप हंड्रेड एंड वन परसेंट दोस्तों पूरी कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूँ, अगर आप सारी चीज़ें की जो पढ़ाई करके जाते हैं तो वो सब बच्चे जरूर पास होते हैं, क्योंकि चार सौ में से भले ही पास हो रहे हैं दस बच्चे, पर दस बच्चे तो पास हो रहे हैं ना दोस्तों। तो ये दस बच्चों में आप अपना नाम क्यों नहीं डालते? तो दोस्तों हमारा यही कॉन्फिडेंट है कि आप उन दस बच्चों में शामिल होइए जो पास हो रहे हैं। तो इसीलिए अभी से आप तैयारी में लग जाइए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो को आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर कुछ डाउट्स और हैं आपके तो आप क्वेरीज हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, अपने कमेंट कीजिए, हम वहाँ पे आपका आंसर दे देंगे। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग this video. तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी नई अपडेट के साथ।